अध्यूद्स मैं वाइपी सिंग फ्रॉम गवर्मेंट पॉलिटेक्निक बदाईयों और आज हम सीखेंगे टू प्लेट इन्जेक्शन मोल्ड कीट डिजाइनिंग डिजाइनिंग ऑफ टू प्लेट इन्जेक्शन मोल्ड सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे अपनी बैक प्लेट प्यार्म डिडीसी सब्जेक्ट में यह हमारा आता है टॉपिक और इसमें फ्री हैंड डिजाइनिंग होती है तो फ्री हैंड इसको हम फॉर्म करेंगे यह हमारी क्या हो जाएगी बॉटम प्लेट ठीक है जो की किसमे होगी हमारी मूवेबल हाफ में ठीक है यह हमारा क्या है जाएगा इजेक्टर रॉड और इजेक्टर ग्रेट ठीक है इसके बाद मोल्ड में हमारे यह क्या होंगे सपोर्ट ब्लॉग ठीक है सपोर्ट ब्लॉग ठीक सपोर्ट ब्लॉग के बाद फिर यहाँ पर हमारी क्या होंगी बीच में दो प्लेटे हमारी लगी भी होंगी इसमें इस प्लेट को हम क्या कहेंगे बैक प्लेट और जो इसके ऊपर सटी भी इससे लगी भी होगी उसको हम कहते हैं रेटेनिंग प्लेट ठीक है इसके बाद ये जो retaining plate है इसमें हमारी क्या होती है ejector pins ejector pins ठीक है और ये हमारी क्या कलाती है core plate core plate के जस्ट आगे हमारी cavity plate लगी होती है that is cavity plate और ये क्या है हमारा इसको मैं dark कर देता हूँ ये हमारा product या article जो भी इसमें mold में हमारा form होता है ठीक है इसके बाद ये हमारी क्या लाती है top plate ठीक है top plate के center पर ही यहाँ पर हमारा located होता है locating ring और register ring ठीक है ये directly किसे connected होता हमारा it is directly connected to nozzle of injection mold machine मेटरिल हमारा यहां से जब फीड होता है तो यहां पर हमारा क्या बनेगा इस्प्रू और यह इस्प्रू जो है इसको मैं हैशिन से कर देता हूँ यह कहलाता है हमारा इस्प्रू बुस जिसके अंदर हमारा इस्प्रू फॉर्म हो रहा है उसको हम इस्प्रू बुस कहते हैं ठीक है अब यह जो प्लेटो के असेंबली है हमारी यह बहुत सारी जो बंच है प्लेटो का इसको असेंबल करने के लिए बहुत सारे हमारे एलिमेंट्स होते हैं जो इन प्लेटो के अंदर इसको हम सपोर्ट पिलर कहते हैं ठीक है ऐसे ही इदर हमारा गाइड बुश और जहां यह फिट होता है इसमें इसको हम क्या करते हैं गाइड बुश और यह हमारा क्या हो गया गाइड पिलर गाइड पिलर क्या करता है जो प्लेट है उनको स्ट्रेंड देता है सपोर्ट करता है उनको फिक्स करके रखता है यह है हमारा टू प्लेट मोल्ड इसको एक बार हैजिंग के साथ हम दिबाइस कर लेते है सबसे पहले हम ने फॉर्म की थी बॉटम प्लेट जो के हमारी ejection system में होती है यहां हम कह सकते हैं movable जो half होता है मोल का उसमें अक्चेट होती है इसके उपर हमारे support block लगे होते हैं support block के बीच में back plate और retaining plate assemble होती है जिसको हम ejector plate assembly बोलते हैं इन दोनों प्लेटों को fix करके रखने का काम जो हमारा support block करता है इसके बाद यह हमारी core plate होती है जिसके उपर हमारा plastic product form होता है ठीक इसके जर्श्ट तूसरे half की बात करें तो सबसे पहले हमारी top plate और top plate के उपर हमारा क्या होगा register ring या फिर locating ring जो की directly connected होता हमारा feed system इसको बोला जाता है जो की directly connected होता है injection mold machine के nozzle से इसके बाद आता हमारा sprue bus और sprue bus के अंदर हमारा क्या form होता है sprue और यह plate जो है हमारी cavity plate होती है यह हमारा two plate mold जिसको हम easily इसका nomenclature कर सकते हैं और easily इसको बना सकते हैं free hand design जिसको हमारी बादा बादा जया है जिसको हमारी थाटों, जो इसको हमारे Champव और कि जा हमारेम, क्या हमारे सकते हैं